हाई अच्छों, हाव अर्यों, फाइन, और के, मैसाथ जेपी गरीक फ्रॉम सारण आईजी, जी मैथमेटिक्ष, वेलकम्स यू आल इन वर्ल आफ मैथमेटिक्ष, मैथमेटिक्ष दुनिया में आप सभी का श्वागत है, जैसा कि आप सभी को थंबनेल से यह ग्यात हो गया ह किसी दिये हुए पॉइंट से किसी लाइन के बीच का डिस्टेस, इसके साथ साथ दो पैरलर लाइन के बीच का डिस्टेस भी हम इस वीडियो के माध्यम से सिखेगे, So, without wasting our precious time, let's start to learn, suppose करते हैं कि कोई एक पॉइंट पी है, जिसका पॉइंट है, एक समा वाइबन दिया हुआ है, और एक लाइन दिया हुआ है, जिसलाइन का इक्रेशन है, AX पलास B वादी, पलास C ओल दिया हुआ हुआ है, और एक पॉइंट दिया हुआ है, जिसके पॉइंट एक समा वाइबन, हमें क्या पॉइंट कर राहें? इस point से, point में यहां जै सकते हैं, इस point P से, इसमें चोग perpendicular डाला जाया है, उस perpendicular distance को हमें find करना है, यह perpendicular distance point करना है, सब्सक्राइब करने हैं, यह perpendicular distance को हम यहां D से denote करते हैं, तो यह हम to find the distance D from the point B to the line AX plus BY plus C equal to 0. इसमें इसक्राइब करने हैं, distance of point P with X on Y off, distance of point P from a line AX plus BY plus C equal to 0 is गिये बात दिस्टेंस का फर्मुला कैसा दिस्टेंस पाइंट करेंगे ício इस इक्षर किर से रिप्लेश करण extremes replace कर जाएगे जहाँ X है वहाँ पे हम X बन पूट कर जाएगे और जहाँ Y है वहाँ पे Y1 पूट कर जाएगे तो यह हो क्या हमारा A X मानों और प्लस B Y1 प्लस B divided by divided किसे करेंगे तो divided by coefficient of X का aspire प्लस coefficient of Y का aspire के aspire जाएगे इस पॉट से इस लाइन के बीच का डिस्टेंस निकालने का फर्रोड़ा हो गया चुकि डिस्टेंस कभी भी निगेटिव नहीं हो सकता इसलिए इसमें हम मोड लगाएगे तो क्या होगा कि मोड के बाहर जब भी आएगा तो अगर डिगेटि भी आगया तो वह पोजेटि नहीं हो जाएगा तो इस तरीके से हम किसी भी पॉइंट का किसी दिया में लाइन से डिस्टेंस करेंगे क्लिया हुआ गया अर इसमा हमें कोशें साल करते हैं कोशें बिखेंगे दिवा हो आए find the distance of a point find the distance of a point minus one plus one from the line एक लाइन दिया हुआ है 2L x plus 6 2L हो गया x plus 6 5y minus 2 5y minus 4 एक एस्ट्रेट लाइन का एक एक्वेशन दिया हुआ है इस एस्ट्रेट लाइन से इस फाइन के बीच का दिस्टेंस हम फाइन का लेए किलिए हो क्या पोश्चन अब हम स्वक कैसे करें y-2 अब हम क्या करेंगे this implies that multiply करेंगे 2L x plus 2L 6 सा 22 5y minus 5 2 सा 10 अब हम क्या करेंगे सारी party या defense of all 3 party x-continator, y-continator और और सब को left में रखना है, right step में 0 रखना है तो सारे part को इधर दे करा जागी तो हमारे पास हो जाएगा 12 x minus 5y 72 और plus 10 that is 82 2 equal to 0 यह हमारा straight line का equation आगा, आप हमें क्या रिकाना है इसका distance की काना है give a point, point p को और suppose करेंगे minus 1 plus 1 यह point हो गया और यह line होंगे आपारा 12 x minus 5y plus 82 equal to 0 यह given line 12 x minus 5y plus 82 equal to 0 यह line होंगे जो की general form में आगा और point दिया आगा तो इस point से इस line के इसका distance निकाना है तो distance therefore distance d of a point p minus 1 1 from the above line above line above line यह उपर जो लाइग गया हो इस line का spike से distance निकालने का फालूला क्या है जी तो जो x और y हो इस x-like को replace कर देगे minus 1 से और plus 1 से और नीचे तो मालू में कि हमें क्या करना है 12 का spike और plus यहाँ minus 5 का spike अब इस को solve करने का solve करके जो आएगा हो हमारा answer हो जाएगा कितना solve कर क्या आएगा जी minus 2 है और minus 5 minus का 17 minus 17 subject हो जाएगी किसमें से 82 में से तो 82 में से 17 minus होगा तो कितना हो जाएगा जी 65 हो रहा है 65 हो और plus 17 65 plus 17 हो गया हो जाएगा 82 और नीचे होगा 12 का square 144 minus 5 का square minus 5 का square कितना होगा जी 25 तो यह हो जाएगा 13 13 यहां दिखेंगे और इस 13 से जैसे इसको प्लाटेंगे तो यहां हो गया 5 unit तो यहां हमारा result हो गया killer हो गया बच्चों कि कैसे हम find करेंगा अगर कोई point दिया होगा है और line दिया होगा है तो उस point का उस line से distance निकालने के लिए अब हो लोग क्या सिखेंगे कि दो पहले line का बीच का distance कैसे हमारा how to find the distance between two given parallel दो पहले line के बीच का distance suppose करेंगे एक पहले line आच्छा पहले line का condition क्या है जी तो पहले line का condition है कि यहां स्लूप होगा दोनों line का स्लूप शेम होगा स्लूप स्लेम स्लेम का होगा जब ax plus by plus c1 equal to 0 और यहां ax plus by plus c2 equal to 0 यह दोनों पहले line कहे जाए क्योंकि एक सर्वाइक की coefficient सेम है अगर दो different line में एक सर्वाइक की coefficient सेम आगे तो यह दोनों line पहले line कहलाती है कि लिए हो गया है यह पहले line हो गया है सिर्थ इससा constant part differ रहता है constant part में differ रहता है constant part different होता है एक सर्वाइक की coefficient सेम है अगर सेम नहीं रहे हैं तब किसी number को common करके हम उसे same कर लेते हैं और चलें अब इन दो parallel line के बीच का distance यह parallel line है और parallel line के बीच का distance यह distance D होगी तो parallel line के बीच के distance distance की जब भी बात होगी तो perpendicular distance की बात होगी ध्यान रखना है अब इन एक point यहां नहीं है एक point नहीं है वो distance नहीं जब भी distance निकालना है that is perpendicular distance की बात की जाती है distance between two parallel lines two parallel lines ax plus by plus c1 equal to 0 and ax plus by plus c2 equal to 0 distance between two parallel lines तो parallel line के बात होगी दोनो parallel line के बीच का distance is given by distance का अब भात होगा है जब भी parallel line है parallel line में जाला कुछ नहीं कर रहा है इनके constant term का difference निकाल देते मतलब c1 minus c2 निकाल देते उसका magnitude दालते के और divided by distance में एक रूप बाता है तो इनके constant term का difference अब निकाल देते that is c1 और c2 निकाल देते c1 minus c2 modulus क्यों डालते है clear हो गया है के distance का भी negative नहीं हो जाता और divided तो महीं काम करना है कि यह a और b दो line में same होना चाहिए अगर same नहीं है ति किसी number को common करते हैं common करके हो जाएगा अब इस वार हम एक question करते हैं find the distance between two lines find the distance between two lines two lines 15x plus 8y minus 34 15x plus 8y minus 34 equal to 0 and 15x plus 8y plus 31 plus 31 equal to 0 यह two lines यह find the distance between two lines two lines यह सब्सक्राइब सब्सक्राइब यह चिक करें क्या जोनो लाइन parallel है yes क्यूंकि x and y both 15x 8y यहा भी 15x और 15x 15x plus 8y plus 31 equal to 0 here c1 equal to minus 34 and c2 equal to 31 constant term of first equation first line and constant term of second equation second line तो दोनों के सब्सक्राइब therefore distance d between these two lines इन दोन लाइज के बीच का distance नहीं दोन लाइज के distance d between these two lines तो दिस्सक्राइब पंडा होईए c1 minus c2 magnitude divided by root a square plus b square अब b1 minus c2 c1 minus c2 c1 यहा होगया minus 34 minus 31 magnitude लगा दें पुर्वरस लगा दें root 15 square plus 8 minus 34 minus 31 कितना होगा minus 65 but it is a distance so it never be negative 65 65 होगया root 115 square 225 and 8 64 two two seven nine two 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 nine two two seven nine two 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 orial हो गया यहां 70 और यह हो गया unit क्योंकि यह एक दूसरी को cancel नहीं करें तो 65 divided by 70 तो यह हो गया दो पहले लाइन के बीच का distance और इसके ज़स्ट पहले सिखे थे हम लोग कि एक पॉइंट का एक लाइन का बीच का distance कैसे दिखाता है किलर हो रहा है इसके साथ यह video complete होता है